आकाशवाणी के सारे श्रोताओं को नमस्कार। हमने पिछली बार अष्टांग योग पर बात की थी। अष्टांग योग के आठ अंग हैं मित्रों, हम जानते हैं, जैसे कि यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। तो हमने यम और नियम इन दो अंगों पर पहले बात की हुई है। अभी आगे छह अंग बाकी हैं, इनके ऊपर चर्चा करते हैं। यम जो हमारे सामाजिक मूल्यों को बताता है, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, और नियम जो दूसरे हमारे व्यक्तिगत मूल्यों को बताता है, शौच, संतोष, तपः, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान। अभी तीसरा अंग वो सबसे प्रचलित अंग है, सबसे प्रसिद्ध अंग है। आज तो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी की प्रयत्नों से आज विश्व प्रसिद्ध है। आज हम योगा दिवस भी मनाते हैं, तो जिसके द्वारा योग इतना प्रसिद्धि में आया वो है तीसरा अंग, वो है आसन। एक संस्कृत में नियम है कि शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, मतलब शरीर जो है वो प्रथम है धर्म को साधने में। धर्म अगर करना है तो उसके जितने भी साधन हो, तपः, ये यज्ञ, याग, जितने भी, लेकिन हमारा शरीर अगर स्वस्थ नहीं होगा तो हम कोई भी धर्म अच्छे से प्राप्त नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए शरीर को भी स्वस्थ रखना चाहिए। तो भारत की जलवायु के अनुसार आसन वो उत्तम व्यायाम है। और आसन की विशेषता ये भी है कि वो सिर्फ शरीर के ऊपर ही असर नहीं करता है, वो हमारे चित्त के ऊपर भी, हमारे मन के ऊपर भी असर करता है। हमारे जो आसन हैं वो बहुत धीरे धीरे साधित होते हैं। एक आसन को साधने में बहुत समय लगता है। ये कोई व्यायाम नहीं है कि बस हाथ पैर हिला दिए, लेकिन ये एक मन को स्थिर करने की प्रक्रिया भी है। शरीर को तो स्वस्थ करता ही है आसन, लेकिन मन को भी बहुत स्वस्थ कर देता है। इसीलिए आसन करने चाहिए।
हमारे यहाँ चौरासी आसन मुख्य बताए गए हैं, लेकिन तो भी अनंत सैकड़ों आसन हैं, आज भी अस्तित्व में हैं। हर कोई अपने अलग अनुभव से एक अलग आसन का अनुभव कर सकता है। हमारे ऋषि मुनियों ने जानवरों की स्थिति देखी थी। हमारे ऋषि मुनियों को आजू बाजू के जितने भी परिबल हैं उनके ऊपर विचार प्रकट करना, उनको विलोकित करना, उनका अवलोकन करना, ये बहुत गजब आदत थी। तो उन्होंने सभी जीवों में एक समान बात देखी कि उनके एक विशेष आसन के द्वारा वो बहुत स्वस्थ रह रहे हैं, और वही आसन अगर हम भी करते हैं अपने पूरे दिन में थोड़ी सी क्षण अगर हम उस आसन में बैठकर गुजारते हैं तो इसके द्वारा हम स्वस्थता को प्राप्त करते हैं। और सिर्फ शरीर की स्वस्थता नहीं, लेकिन हमारा चित्त भी स्थिर हो रहा है। तो अलग-अलग जीवों को ऐसे देख करके उन्होंने जीवों पर भी आसन बनाए और हमारे शरीर के जो हिस्से हैं कहाँ पर कैसे मोड़ने से उसकी कैसी ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी असर हम पैदा कर सकते हैं, उनके ऊपर भी उन्होंने विशेष ध्यान दिया। तो इसी तरह ये तीसरा अंग आसन ये विकसित हुआ। तो तीसरा अंग हमने जाना। आप आज के जितने भी प्रसार माध्यम हैं इनके द्वारा योग में आसन का विशेष प्रशिक्षण प्राप्त कर ही सकते हैं, तो उनके ऊपर ज़्यादा विस्तृत जानकारी आप खुद भी प्राप्त कर सकते हैं। चौथा अंग जो है वो भी आज बहुत प्रसिद्ध है, वो है प्राणायाम। हमारी ऊर्जा जो भी संतुलित हो रही है, बढ़ रही है या कम हो रही है, तो उसके पीछे एक मुख्य कारण है हमारी सांस। प्रकृति के जितने भी तत्व है वो एक रिदम से चलते हैं, उनका एक विशेष लय है, एक ताल है। समुद्र की तरंगे हैं तो उनका एक ताल है, उनका एक लय है, उसमें कोई ज़्यादा बदलाव नहीं आता है। हवा चल रही है तो उसमें भी एक विशेष ताल है, एक लय है। प्रकृति के सारे तत्वों में ये बात हमको समान रूप से मालूम होती है। तो इसी को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ के अपने जीवन में उतारना और खुद भी लाभ प्राप्त करना, इसको बोलते हैं प्राणायाम। जैसे कि हमारी सांस के ऊपर उसको किस लय से प्रवाहित करने से या फिर लेने से हमें शरीर में कौन सा लाभ प्राप्त हो सकता है, वो बात प्राणायाम करता है।
और वैसे भी हमारी जो आयु है, हमारा जो आयुष्य है, वो कोई दिन के प्रमाण से नहीं गिना जाता कि ये जन्मा तो ये इतने दिन जिएगा या इतने साल जिएगा, इतने महीने जिएगा, ऐसा नहीं है। हर एक जीव की आयु मर्यादा उसकी सांस से, सांस की गिनतियों से निर्धारित होती है। जो भी व्यक्ति जन्म लेता है उसका ये नक्की होता है, निश्चित होता है कि ये इतनी सांस लेगा, इतनी सांस हो जाने के बाद उसकी मृत्यु होगी। तो प्राणायाम करने से हमारा आयुष्य ऐसे बढ़ता है। जैसे कोई व्यक्ति एक मिनट के अंदर 36 से 40 श्वास लेता है तो प्राणायाम करने से वो 10 पे आ जाएगा। एक मिनट में वो 10 श्वास ले रहा है तो जितनी भी सांसें बची वो उसके आयुष्य में बढ़ती है। तो प्राणायाम करने से ये लाभ प्राप्त होता है। और जितना भी जिएंगे स्वस्थ जिएंगे, रोगों से मुक्त जीवन जिएंगे। हमें छोटी बड़ी बीमारियां नहीं होती है, और छोटी बड़ी बीमारियां नहीं होती है तो बड़ी बीमारियां भी नहीं प्रविष्ट हो पाती, उनका भी प्रवेश निषिद्ध हो जाता है। तो आसन और प्राणायाम तक पहुंचने तक शरीर पे एक नो एंट्री का अदृश्य बोर्ड लग जाता है रोगों के लिए। तो हम एक बहुत स्वस्थ जीवन प्राप्त कर सकते हैं। हमारी ऊर्जा, सात्विक ऊर्जा भी बहुत बढ़ने लगती है और कम नींद, निद्रा पर भी हमारा कंट्रोल आ जाता है, नियंत्रण आ जाता है। शरीर के सारे भावों में हमारा एक नियंत्रण आ जाता है। अभी प्राणायाम तक के जो अंग है वो बाह्य जगत से है, उसमें भौतिकता का जुड़ना है, लेकिन बाकी के जो तीन अंग है वो हमारे आंतरिक शरीर से जुड़े हुए हैं, वो बाह्य तौर पे नहीं दिखते हैं। जैसे प्राणायाम के बाद आता है प्रत्याहार। तो प्रत्याहार क्या है, इसको अगर जानना है तो प्रत्याहार ये इंद्रियों का अंतर्मुखीकरण है। हमारी इंद्रियां, हमारी ग्यारह इंद्रियां मानी गई है, पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, आंख, कान, नाक, जीभ और त्वचा। हमारी पांच कर्मेंद्रियां मानी गई हैं, हाथ, पैर, वाणी, उपस्थ और गुदा, और ग्यारहवा मन। ये हमारी ग्यारह इंद्रियां हैं। कुछ लोग दस भी मानते हैं, मन को अलग कर देते हैं। तो इन इंद्रियों का बाहर जो घूमना है, इसी से सारे प्रपंचों की उत्पत्ति है। तो इनको एक जगह पर हमारे अंदर इकट्ठा कर लेना, इसको बोलते हैं प्रत्याहार। फिर होता है धारणा। योग का छठा अंग है धारणा। तो धारणा में हमारा चित्त एकाग्र होता है, हमारा मन एकाग्र हो जाता है। तो इसी के लिए त्राटक ऐसी क्रियाएं भी अस्तित्व में आई कि जिससे चित्त ज़्यादा से ज़्यादा एकाग्र हो सके।
फिर होता है ध्यान, जिसमें मन का विसर्जित ही हो जाना कहा गया है, जिसमें मन रहता ही नहीं है, एक अलौकिक शून्य हमें प्राप्त होता है, जिसमें कोई न विचार होते हैं, न कुछ होता है, न कोई द्वंद्व होता है, सारे द्वंद्व दूर हो जाते हैं और एक अद्वैत की उपलब्धि होती है। इसको बोलते हैं ध्यान। ध्यान ये बहुत ऊपर की अवस्था है, इसको व्यक्त करने बहुत असंभव माना जाता है, इसको कोई व्यक्त नहीं कर पाता, इसको सिर्फ अनुभव में लिया जा सकता है। जो लोग इसकी अनुभूति करते हैं वो उसको व्यक्त करने आते नहीं हैं, क्योंकि वो एक परमानंद में चले गए हैं और वो व्यक्त भी नहीं कर पाते। ऐसी ये अवस्था है। और आखिर में समाधि, जिसमें कुछ शेष नहीं रह जाता, सब कुछ शून्य हो जाता है, सब कुछ अदृश्य हो जाता है, सब कुछ स्थिर हो जाता है, ये है समाधि। समाधि का भी वर्णन ये अशक्य है शब्दों के द्वारा। ध्यान तक हम प्रयत्न कर सकते हैं कि हम ये करें, लेकिन समाधि का कोई प्रयत्न नहीं है, इसको करने की कोई प्रक्रिया नहीं है, ये स्वतः खुद ब खुद उपलब्ध होती है, खुद ब खुद हम इसको प्राप्त कर सकते हैं। इसकी कोई क्रिया नहीं है, इसके कोई सीढ़ियाँ नहीं है, इसके कोई स्टेप बाय स्टेप, इसकी कोई रीति नहीं है। इसको हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, इसको सिर्फ जी सकते हैं। और इसकी उपलब्धि ये किसी साधन से नहीं होती है, ये स्वतः खुद ब खुद ही उपलब्ध होता है। तो दोस्तों, आज हमने ये बाकी के छह अंग भी चर्चा में लाए और इनके बारे में हो सके उतना स्पष्टीकरण आए ऐसा प्रयत्न किया। तो बस ऐसे ही मिलते रहेंगे। सबको नमस्कार।
ఆకాశవాణి ఆదిలాబాద్ 100.2 FM మనస్సు నిండా.